गिरिश सोलंग की साथे वीबुपा टेल न्यूशेटिन गुजराती थराद गिता मैता पासे जैशू नजाने शू की आखरे कुलकेटाट का मद्दान तयू करके सबार्थी नेता हुए अभी नेता हुए खिलाडी होए तेवों पर मद्दान खरीदे पर अपील करी रहा चे गीता किवा परकार्दों जे रिस्पोंस मली रहो चे महराश्टर नी बसुर इठ्यासी बैठक पर जे चुगडी जंग खेलाई रहो चे मद्दाली टकावारी सरेराश कितली जुआ मली रहो चे केवो उत्सा जे लुको माँ माराश्टमा सवारे वेली सवारे साथ वाग्याती मद्दान चरू तहुचे ने आजे मोडी सांजे छव अग्या सुधी या मद्दान चाल्शे मपर त्रण वाग्या सुधी ना अखडा पर नजर करिये तो 31 स्टका उपरांद मद्दान तहुचे अल ओवर जे बसो 88 सीट पर जे माहल जो मड़े रहो छे ते तमाम माहल अने माराश्ट विदान सवा चुटणी नी जे रसा कसी चे दनी पर बात करवा मारा साथ उपस्ती चे पॉलिटिकल एक्सपर्ट रवींद्र जी बहुत स्वागत न्यूज 18 में आपका अभी तक का जो रुजान आ रहे हैं जो 31 परसंट जो अभी आखड़े आ रहे हैं इसको क्या मानते कम या ज्यादा पिछले चुनाओ के कंपरेजन में ये अब तक का थोड़ा कम टर्न आउट है क्योंकि आप देखें कि दो दिनों की चुट्टी है चुट्टी के बाद में ये तीसरा दिन है तो लॉंग विकेंड है उसके बाद में दिवाली की चुट्टी भी शुरू हो चुके तो इसका थोड़ा असर है साथी में हम देखें तो महारश्ट में बाकी के जगों पर कुछ जगों पर भारी बारिश आज सुबह भी हुई थी तो उसका एक बहुत असर है फिर भी अब जैसे जैसे दिन डलता जाएगा तब सारे उमीदवार अपने अपने वोटर्स को घर से बहार निकालने की कोशि है कि बीजेपी और शिवसेना का ये जो गडबंदन है कितना क्लिक होगा क्योंकि कहीं बात ये भी सामने आ रही है कि एक तरफ शिवसेना आधिते जी को सीम कंडिडेट के तौर पर प्रस्तुत करें दूसरी बार दूसरी तरफ ये वटनविस को घोशित कर चुके हैं सीम पत के उम्मिदवार सीएम डप्यूटी सीएम का जो मामला है और जो अंद्रुनी जो बात है वो क्या है ये मामला सचिन सावन जी कॉंग्रेस के प्रवक्ता ये भी अच्छी तरह से बता सकते हैं लेकिन फिलाल जोग डिकलेर्ड है कॉंग्रेस राष्टवादी कॉंग्रे ये दोनों एकसाथ लड़ रहे हैं शिवसेना और बीजेपी दोनों जो पार्टिया भलेगी गड़बंदन में हैं लेकिन उनमें आपसी 35 जगों पे उनके रिबेल्स हैं और शिवसेना आगे जाएगी या बीजेपी आगे जाएगी ये दोनों में कॉंपेटिशन तो लग टीम ऑस्टिलिया के टीम की तरह खेलते हुए नजर आई उन्होंने पूरी ताकत यहां पे जोकी पीम खुद आये अमिच्छा खुद आये कॉंगरेस की तरफ से कम जोर लगा हुआ है एंसीपी ने शरत पवार अपना आखरी एकका जो है वो मैदान में उतरा तो यह पूर साम गतीविदियों में वीपक्ष बले ही अलग-अलग जगों पे बिखरा हुआ है लेकिन वो आपको नुकसान पहुंच जाए बिलकुल नजर आता है बीजेपी और शिविशना को टक्कर तो है यहां पे वो आपसी टक्कर भी है और साथ में वीपक्षी दलों की भी टक्क साम सामें काटानी टक्कर जेने एक तरफी वातावन मानी लेवनी जरूनती देम के उचे परडिकल एक्सपर्स नोजी बिलकुल अबर गीता तमाम जानकरी आपा बदल तो अंदर अंदर नो टकराओ निपर जुआ मली रहो चे महारास्त्रमा जयांसी दिवाच वाजा पड बैटों को चे के जयां अंदर अंदर जे खटास चाली रही चे अनि ते उड़ी ने आखे अपड़ गी रही चे तो आई स्टार्स से के जिवो मदार मतद पर पहुंचा अनि ये तमाम जे एक्टर्स जो मलाब के जमने पतनी फरज अदा करी चे नेता होई के बची अभी न जोशी बदू के लग समाचारी के परिक बाद